Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. दोस्तों, Uttarakhand Uksssc समूह में 746 प्लस वैकेंसी के लिए हमने ये कोर्स यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में शुरू करा है और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं हिंदी का लेक्चर नंबर थ्री। तो इससे पहले हम लेक्चर फर्स्ट और सेकंड कर चुके हैं, तो जिसने ये दो लेक्चर नहीं देखे तो पहले इन दो लेक्चर को देखेगा, तभी आपको लेक्चर थर्ड जो है अच्छे से समझ आ जाएगा। दोस्तों, हमारा इस Uksssc hindi में जो है टारगेट है 20 में से 20 मार्क्स लाने का, और इसी डेडिकेशन के साथ आप सभी हमारे इस लेक्चर नंबर थर्ड को आज अच्छे से समझने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। इससे पहले हम बात करेंगे हमने लेक्चर फर्स्ट और सेकंड में क्या क्या चीज़ें कवर करी हैं। तो वर्ण, वर्णमाला, स्वर, संधि स्वर, मूल स्वर, अग्र, मध्य, पश्च स्वर, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर, ये समृत, विवृत, अर्ध विवृत, अर्ध समृत, अवृत्ताकार, अयोग व अनुस्वार, अनुनासिक, वृत्ताकार, ये सारे टॉपिक हम अच्छे से कवर कर चुके हैं लेक्चर फर्स्ट और सेकंड में, और आशा करता हूँ आप सभी को ये सारे अच्छे से समझ भी आ चुके होंगे। तो आपको इनके नंबर भी याद रखने हैं कि मूल स्वर कितने होते हैं, अयोग व कौन-कौन होते हैं, अनुस्वार कितने होते हैं, वृत्ताकार स्वर कितने होते हैं और कौन-कौन होते हैं, ये सारे आपको याद होने चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के लेक्चर नंबर थर्ड में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इससे पहले अगर मैं बता दूं, स्वर अभी आपका कंप्लीट नहीं हुआ है दोस्तों। स्वर में बस एक टॉपिक बचा है, इसके बाद जो है स्वर आपका कंप्लीट हो जाएगा। क्या बचा है वो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, मात्राओं के आधार पर स्वरों के बारे में। ठीक है, मात्राओं के आधार पर हमने स्वर को नहीं समझा था, तो आज हम इसको समझ लेते हैं। मात्राओं के आधार पर जो है स्वर को दो भागों में बांटा गया है। एक होता है मात्रिक स्वर और दूसरा होता है अमात्रिक। ठीक है, एक होता है मात्रिक स्वर, एक होता है अमात्रिक स्वर। क्या? मात्राओं के आधार पर। ठीक है, इसीलिए इसका नाम मात्रिक और अमात्रिक है। मात्राओं के आधार पर क्या है, दो प्रकार के, एक मात्रिक और एक अमात्रिक। मात्रिक स्वर जो है वो बाकी होते हैं और अमात्रिक होता है सिर्फ एक आ, जो फर्स्ट वाला छोटा आ होता है उसकी कोई मात्रा नहीं है। आप अगर देखेंगे ये छोटा आ है, इसमें कोई मात्रा नहीं लगी हुई है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, अमात्रिक बोलते हैं। बहुत ईजी है याद रखना। सिर्फ छोटा आ जो है वो अमात्रिक है, बाकी सारे जो हैं, सारे जो स्वर हैं वो सारे मात्रिक हैं। क्यों? क्योंकि इन सभी में मात्रा लगी है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बड़ा आ है तो बड़ा आ में एक डंडा लगा हुआ है, ये लगा, इसकी मात्रा है। ई की बात करूँ तो ई की, ई में कौन सी मात्रा लगी है, ई में ये मात्रा लगी, ये वाली छोटी वाली। आप कुछ लिखेंगे जैसे आपने क्या नाम बोला, रिया बोला, तो री या में लग रही है ना छोटी ई की मात्रा, तो इसमें है छोटी ई। बड़ी ई में आपको पता है इस साइड से होती है, राइट साइड से ऐसी वाली होती है बड़ी मात्रा। ऊ में छोटा ऊ में ये वाली मात्रा होती है, आप यहाँ पे देख रहे हैं। बड़ा ऊ की मात्रा ये है, री की मात्रा ये है जिसमें हम ये लगाते हैं, ठीक है। और ए की है एक डंडा ऊपर लगता है, ए में दो लगते हैं, और ओ में होता है ये एक इसके साथ ऐसे में ओ, और औ में क्या होता है ये, ये इन सभी की क्या है मात्राएं हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं, जो पहला है अमात्रिक, ये आ जो है आ, ये अमात्रिक, इसमें कोई मात्रा नहीं है। आप इसको देखेंगे तो जैसे कमल, इसमें कोई मात्रा नहीं है, कर कोई मात्रा नहीं है। बट अब आप देखेंगे बड़ा आ, तो बड़ा आ जैसे काला कपड़ा, तो इनमें जो है आ आ लगा रहता है, ठीक है। ये है, इनमें मात्राएं लगी रहती है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर डन हो गया होगा कि अमात्रिक और मात्रिक क्या है। अमात्रिक याद रखना, एक सिर्फ छोटा आ है, बाकी सारे मात्रिक हैं। तो ये पूछा जा सकता है, इसलिए ये हमारा हिंदी का जो टॉपिक है ये हमारा लगभग कंप्लीट हो जाता है। तो हिंदी हमारा जो हिंदी में जो स्वर का पार्ट है, ये स्वर हमारे सारे कंप्लीट होते हैं। अब हम बात करते हैं आगे व्यंजन पे। व्यंजन को अच्छे से समझेंगे क्योंकि यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं, तो इसको बहुत अच्छे से समझेंगे दोस्तों। क्या है, सबसे पहले हम बात करेंगे व्यंजन होते क्या हैं। तो इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। व्यंजन क्या होते हैं, जिन वर्णों के उच्चारण के उच्चारण करने के लिए हमें स्वरों की आवश्यकता होती है, मतलब जिन वर्णों का उच्चारण हम स्वरों की सहायता से करते हैं उनको हम व्यंजन कहते हैं। ये आपको अच्छे से पता होगा। तो अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। स्वरों की सहायता से जो उच्चारण होते हैं वर्ण, उनको हम व्यंजन कहते हैं। कैसे, तो व्यंजन होते कौन कौन है, जैसे आपको पता है का, खा, गा, घ, ये सारे जो है व्यंजन आते हैं, ठीक है। अब इसमें कैसा हम जो है स्वर का उच्चारण करें, देखिए का कैसे बोल रहे हैं हम, देखो क, इसके साथ आपको आ भी आ रहा होगा साथ में। जैसे खा बोलूँगा तो देखो खा आ रहा है ना आ, गा बोलूँगा तो ग आ रहा, घा बोलूँगा तो घ। तो इन सभी के साथ क्या आ रहा है, ये आ जो आ रहा है ये आ स्वर आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे हमारे व्यंजन, क्या परिभाषा है व्यंजन की, इनका उच्चारण क्या है, स्वरों की सहायता से कर रहे हैं, तो ये हमारे व्यंजन हो जाएगा, ठीक है। ये तो सिंपल इसकी डेफिनेशन हो गई। अब हम इसको डिटेल से समझते हैं। अब हर व्यंजन के साथ जो है स्वर आता ही आता है, पर आप क्या चाहते हैं कि हमें जो है बिना स्वर के, बिना स्वर के व्यंजन को बोलना है, तो हम कैसे बोलेंगे, तो तब आपको क्या करना पड़ेगा, हलंत का प्रयोग करना पड़ेगा। अब हलंत क्या होता है सर, हलंत ये होता है जैसे कि ये का है, तो का को आपने कैसे बोला, का, ये आपने बोला, ठीक है। ये ऐसा बोला जाता है स्वर की सहायता से का, ठीक है, ये व्यंजन हो गया। बट आप चाहते हैं कि हमें जो है स्वर की सहायता से नहीं बोलना है, तो तब आप क्या करेंगे, इस का के नीचे क्या लगाएंगे, एक हलंत लगा देंगे ऐसा। ये हल्का जो नीचे लगता है इसको बोलते हैं हलंत। जैसा आप यहाँ पे देख रहे होंगे इनके तीनों के नीचे ये हल्का सा लगा हुआ, इसको बोलते हैं हलंत, ठीक है। तो अब आपने इस का के नीचे ये लगाने से अब इसको आप कैसे बोलेंगे, ये अभी पूरा का नहीं होगा, ये क्या हो गया, आधा का आ जाएगा। तो इसको आप कैसे पढ़ेंगे, इसको पढ़ के देखो क, इसको पढ़ेंगे क, इसको कैसे पढ़ेंगे का, इसको कैसे पढ़ेंगे क। तो ये आप हलंत लगाने से इसका जो उच्चारण है इसमें ये स्वर हट जाएगा और स्वर हटने से क्या हो जाएगा, इसका जो उच्चारण सिर्फ आधा ही रहेगा। इसको हम क्या कह सकते हैं, अर्ध उच्चारण। समझ रहे हो, हलंत लगाने से इसका क्या हो जाएगा, अर्ध उच्चारण हो जाएगा। होप सो आप समझ आ रहा होगा क्या डिफरेंट है, आपको यहाँ पे क्लियर हो गया। जब हम व्यंजन की बात करेंगे तो व्यंजन के साथ आ आ स्वर भी आता है, बट अगर आप चाहते हैं कि हम बिना स्वर के व्यंजन को बोलें तो आपको उसके नीचे हलंत लगाना होगा। और अगर आप हलंत लगाते हैं, ये का के नीचे आपने हलंत लगाया तो आप इसको थोड़ा कैसे लिखेंगे, आधा का लिखेंगे। डन हो गया। तो हलंत की यहाँ पे डेफिनेशन आपको देखने को मिल रही होगी। जब व्यंजन के व्यंजन वर्ण स्वर के बिना लिखे जाते हैं तो हलंत का प्रयोग होता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये रहे क च ट, आप इनको ऐसे बोलेंगे। क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ। बात करते हैं दोस्तों व्यंजन की संख्या पे। तो व्यंजन की संख्या पे बात करने से पहले हम बात करेंगे व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग्स यहाँ पे ये है उच्चारण के माध्यम पे। क्या है ये माध्यम याद रखना है, उच्चारण के बहुत पजल होते हैं व्यंजनों की संख्या में, तो आपको इसको ध्यान से समझना है कितनी कितनी संख्या है, डायरेक्ट पूछे जाते हैं। ठीक है, वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या उच्चारण के आधार पर, लिखित आधार पर, तो ये सारे पता होंगे तो आपको कैसे भी टाइप का क्वेश्चन बनेगा आप आंसर दे पाएंगे ईजिली। तो व्यंजन जो है उच्चारण के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, आप यहाँ पे देख रहे हैं। पहला जो है स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तीन प्रकार के व्यंजन होते हैं उच्चारण के आधार पर। इनकी संख्या कितनी होती है, तैंतीस। ये आपको याद रखना अच्छे से। अभी देखो, अभी संख्याएं बढ़ती रहेगी, ठीक है, अभी संख्याएं बढ़ती रहेगी और आप इसको समझेंगे। उच्चारण के आधार पर व्यंजन कितने होते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, थर्टी थ्री, तैंतीस होते हैं। व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं उच्चारण के आधार पर, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। अब इनकी संख्या की बात करते हैं, ये जो स्पर्श व्यंजन है फर्स्ट वाला, ये है पच्चीस, इनकी संख्या कितनी है, पच्चीस है। अंतस्थ जो व्यंजन है इनकी संख्या कितनी है, चार है। और जो ऊष्म व्यंजन है इनकी संख्या कितनी है, चार है। अब आप इन सबको जोड़ेंगे तो पच्चीस और चार कितने हो गए, ट्वेंटी नाइन, उनतीस, और उनतीस चार कितने हो गए, तैंतीस हो गए। तो आपको यहाँ पे क्लियर हो गया उच्चारण के माध्यम से जो है व्यंजन कितने होते हैं, व्यंजनों की संख्या होती है तैंतीस होती है। यहाँ तक डन हो गया। चलिए इसके अलावा अभी हम इनको डिटेल से समझेंगे, स्पर्श व्यंजन होते कौन से हैं, अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं, ऊष्म व्यंजन कौन से होते हैं, ये सब हमने अच्छे से अभी समझने आ गए। ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ।
तो पहले इन तीनों को समझ लेते हैं, ये होते क्या है, स्पर्श व्यंजन क्या होता है, अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं, ये 25 कौन कौन से हैं, ये चार कौन कौन से अंतस्थ है, ये ऊष्म चार कौन कौन से, ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए बात करते हैं स्पर्श व्यंजन की। पहला है स्पर्श व्यंजन। क्या होते हैं स्पर्श व्यंजन, ये समझते हैं। स्पर्श का मतलब होता है छूना, यानी कि टच करना। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय फेफड़ों से निकलने वाली वायु, यानी फेफड़ों से जो हवा आती है, कंठ, तालु, मूर्धा, दांत या ओंठों का स्पर्श करती है, उन्हें ही हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं। का से लेकर माँ तक 25 व्यंजन है, स्पर्श व्यंजन है। का वर्ग का उच्चारण स्थल कंठ से तथा ता वर्ग का उच्चारण स्थल दांत से है। अभी कुछ समझ नहीं आया, चलिए यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिएगा क्या बोला इसने, का से लेके माँ तक, ये आप देख रहे हैं माँ तक, ये देखो का, ख, ग, घ, ग, च, छ, ज, छ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, ता, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। ये देखिए कितने हो गए, पाँच, पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पाँच, पच्चीस। ये पच्चीस क्या है, ये पच्चीस आपके आ जाएंगे स्पर्श व्यंजन। क्लियर हो गए, ये साफ साफ बताया गया है। ये पच्चीस जो आपके स्पर्श व्यंजन में आते हैं। डन हो गया। अब बात होती है दूसरा, इस अंतस्थ व्यंजन को समझते हैं। ये पच्चीस आपको यहाँ तक क्लियर, अभी सारी चीज़ें समझेंगे अच्छे से। पहले आपको सिर्फ इतना बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या बोला है, स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं, पच्चीस होते हैं। और वो पच्चीस कौन से होते हैं, का वर्ग से, का से लेके माँ तक के पच्चीस जो होते हैं ये होते हैं स्पर्श व्यंजन। इतना समझ लो, अभी हम सारे समझेंगे कंठ क्या होता है ये सब जानेंगे, ठीक है। बात करते हैं अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं। अंतस्थ का मतलब होता है अंत, यानी कि मध्य की बात हो रही है, मध्य मतलब बीच की बात हो रही है। इन व्यंजनों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य का होता है। मतलब जब आपको ऐसा लगे ये सारे तो हो गया डायरेक्ट स्पर्श कर रहे हैं ये, ठीक है, बट ये अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, जब हम ऐसा लगे ये ना तो स्वर है ना व्यंजन है, इसके बीच का जो आपको साउंड लगे वो आपका क्या हो जाएगा, अंतस्थ व्यंजन हो जाएगा। तो उच्चारण के समय जीभ जब मुंह के किसी भाग को स्पर्श नहीं करती है, ध्यान दो, ये ऊपर के जो पच्चीस थे इनमें क्या कर रही है जीभ हमारे किसी न कहीं ना कहीं मुंह के किसी न किसी हिस्से को जीभ हमारी टच करती ही है। पर अंतस्थ व्यंजन में क्या होता है कि ये जो हमारी जीभ है वो किसी भाग को टच नहीं करती है। ये कितने होते हैं, चार, ये इंपॉर्टेंट है। और इन ये इनके नाम क्या है, य र ल व, ठीक है। अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, य र ल व, ये चार आपको याद रखने हैं अंतस्थ व्यंजन। बहुत बार मैंने देखा है अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं, वो पूरी जो वर्णमाला दे देंगे, या र ल व, स स स स ह, ऐसे करके दे देंगे, ठीक है। तो डन हो गए। अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी होती है ये भी पूछा जाता है, तो चार आपका आंसर होगा।
ठीक है, क्या होते हैं अंतस्थ व्यंजन? जिनके उच्चारण में जीभ जो है मुंह के किसी भाग को स्पर्श नहीं करती है। तो डन हो गया यार अलावा। तो एक बार देख लेते हैं कहाँ पे है ये, ये आप देखेंगे तो 25 तो यहाँ तक हो गए। इनमें क्या हो रही ऊपर आप यहाँ पे देख रहे हैं माँ तक, इनमें क्या हो रही है हमारी जो जीभ है स्पर्श कर रही है किसी न किसी हिस्से को। बट ये वाली जो है या र ला व, ये हमारे क्या हो गए, अंतस्थ व्यंजन हो गए। ठीक है, डन हो गए। अब हम बात करेंगे ऊष्म व्यंजन की। तो ऊष्म व्यंजन की डेफिनेशन को पहले समझ लेते हैं। ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं? ऊष्म का मतलब होता है गर्म। ठीक है, इन व्यंजनों के उच्चारण के समय वायु जो है मुख से रगड़ खाकर ऊष्मा पैदा करती है। मतलब जब आप इनको बोलेंगे, ऊष्म व्यंजन जो है इनको अगर आप बोलेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी जीभ जो है रगड़ खा रही है और आपको थोड़ा गर्माहट से पैदा हो रही है, ऐसा लगेगा। यानी उच्चारण के समय मुख से गर्म हवा निकलेगी। ये चार होते हैं, स, स, स और हा। आप देखिएगा, इनको बोल के देखो, आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी जीभ जो है मुंह में रगड़ खा रही है और आपको थोड़ा घर्षण सा हो रहा होगा। ठीक है, देखो बोल के देखो, देखो स, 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 ह हो रहा है ना ऐसा। तो ये हमारे क्या है, ऊष्म व्यंजन है। आप इनको बोलेंगे, इनमें आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही। देखो क, ख, ग, य, र, ल, इसमें देखो स, स हो रहा है ना घर्षण। तो ये आपको डन रखा, आपको इनको प्रैक्टिस करके आप इनको समझ लें, ताकि आपको रट्टा नहीं मानना, ताकि भूल जाओ, समझ के चलेंगे तो सारा याद रहेगा। ठीक है, अब मुझे बताओ कोई दिक्कत है स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन में? बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। पहले के जो 25 का से माँ तक 25, ये हमारे स्पर्श व्यंजन में आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि स्पर्श करती है हमारी जीभ हमारे मुंह के किसी न किसी हिस्से को, इन 25 को बोलते टाइम। ठीक है, अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं, इसमें हमारी जीभ जो है मुंह के किसी भी हिस्से को टच नहीं करती है। ये स्वर और व्यंजन के बीच के होते हैं। ये चार होते हैं, कौन कौन से? या, रा, ला, व। और ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं, इसमें जो हमारे मुंह से गर्म हवा निकलती है और ये रगड़ खाकर ऊष्मा पैदा करती है। और ये कौन कौन से? सा, सा, सा। तो चार ये हो गए, चार ये आठ, और पच्चीस और आठ कितने होते हैं? तैंतीस। तो उच्चारण के आधार पर जो है व्यंजन की संख्या थर्टी थ्री हो गई है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से माइंड सेट हो जाए। ये देख रहे हैं आप का वर्ग, ये का वर्ग इसको बोलते हैं, का वर्ग। का वर्ग क्यों बोल रहे हैं? ये का वाली लाइन है ना, का खा गा घा गा। चा वर्ग इसको बोलेंगे, चा चा जा जा है, इस तरीके से। ये टा वर्ग हो गया, ये ता वर्ग हो गया, पा वर्ग हो गया। ठीक है, ये आप देख रहे हो। ये पच्चीस हमारे क्या हो गए स्पर्श व्यंजन, और ये चार हमारे क्या हो गए या र ला वो अंतस्थ व्यंजन, और ये सा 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 हा क्या हो गए ऊष्म व्यंजन हो गए। टोटल कितने हो गए तैतीस हो गए, यहाँ तक डन है। अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा एक चीज़ और है यहाँ पे, वो हम थोड़ा सा जान लेते हैं। ये नोट करने वाली चीज़ है, आपको इसको अलग सा नोट करना है। क्या नोट करना है देखो, ये तो अंतस्थ व्यंजन है ही है, ठीक है यार अलावा, बट इनमें से जो है दो को मैं निकाल देता हूँ। कौन से, एक होता है या और एक होता है वा। इन दोनों को आपको अलग से याद रखना है। क्या इन दोनों को क्या बोलते हैं, इन दोनों को बोलते हैं अर्धस्वर। या और वा को अर्धस्वर के नाम से भी जाना जाता है। तो बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में कि अर्धस्वर के नाम से किन्हें जाना जाता है, तो या और वा को क्यों जाना जाता है समझ लेते हैं। अब मुझे बताओ या आप किस किस से मिलकर बनता है, ई प्लस आ को मिला के देखो। अब बोलो जरा इनको साथ में बोलो, ई प्लस आ क्या बोलेंगे आप, ई या, ई या, ये या आ रहा है ना, या, इन दोनों से मिलकर या बनता है या, ठीक है। तो ये बन गया या, तो इसमें आप देख रहे हैं ये भी स्वर है और ये भी स्वर है, तो इसलिए इनको जो है अर्ध स्वर की कैटेगरी में रखा जाता है। वा को देखो, वा कैसे बनता है, वा बनता है कैसे देखो, ऊ प्लस आ, इन दोनों से मिलकर क्या बनता है आपका, देखो इस इन दोनों को साथ में बोल के देखो, देखो उआ उआ वा बन रहा है, बन रहा नहीं बन रहा, तो ये भी दो, ये भी स्वर है, ये भी स्वर है, तो ये जो है स्वरों के मेल से बन रहा है, तो इसलिए इन इसमें व्यंजन तो बन रही है। जैसे कि का बोलते हैं आप, तो का कैसे बन रहा है, का और आ से, है ना, तो ये का क्या है, ये व्यंजन है, बट यहाँ पे आप देखेंगे दोनों स्वर ही है, तो इसलिए जो है क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, या और वा को किस नाम से जाना जाता है, अर्ध स्वर के नाम से भी जाना जाता है। डन हो गया, ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था, आपको नोट डाउन रखना है। अब तैतीस हमारे हो चुके हैं, ठीक है, व्यंजनों की संख्या। अब इसके अलावा आता है एक संयुक्त व्यंजन, ठीक है, संयुक्त व्यंजन आता है, इसको समझ लेते हैं। संयुक्त व्यंजन होता क्या है, संयुक्त व्यंजन क्या है, जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बनते हैं, समझ रहे हो, जिसमें जो क्या है, जैसे हमने का बोला था तो का कैसे बना था, का और आ से, तो इसमें एक ही व्यंजन था का, और ये स्वर था, इसको तो हमने क्या बोल दिया, ये तो नॉर्मल आ गया हमारा, ठीक है। अब यहाँ पे संयुक्त व्यंजन में क्या कह रहा है कि दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलने से बनते हैं ये, उनको हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ये डन हो गया डेफिनेशन, जिसमें दो व्यंजन होंगे कम से कम, ये भी और ये भी, ठीक है। तो ऐसे क्या है देखो, संयुक्त व्यंजन एक तरह से व्यंजन का ही प्रकार है। संयुक्त व्यंजन में जो पहला व्यंजन होता है वो हमेशा स्वर रहित होता है, मतलब जो पहला व्यंजन होगा वो पहला वाला स्वर नहीं होगा, और इसके विपरीत दूसरा व्यंजन हमेशा स्वर सहित होगा, मतलब जो दूसरा व्यंजन होगा दो व्यंजनों से मिलकर बना होगा वो, ठीक है, और जो दूसरा व्यंजन होगा उसके साथ जो है जरूर क्या होगा, स्वर होगा, और जो पहला वाला होगा उसमें स्वर नहीं होगा। समझ लेते हैं एग्जाम्पल से, कोई दिक्कत नहीं है। पहले आपको ये पता होना चाहिए कि संयुक्त व्यंजन की संख्या कितनी होती है। संयुक्त व्यंजन जो है वर्णमाला की में कुल चार होते हैं, तो ये आपको इंपॉर्टेंट रखना है, क्या है, चार रखते हैं। तो अभी तक तैंतीस हो रखे थे, तैंतीस क्या थे, तैतीस हमारे हो रखे थे स्वरों की, वो सॉरी व्यंजनों की संख्या, क्लियर है। अब हम चार उसमें और ऐड कर लेते हैं संयुक्त व्यंजन, ठीक है। अब ये जो संयुक्त व्यंजन है ये तो लेखन के आधार पर होता है, ठीक है। जो ये संयुक्त व्यंजन है ये लेखन के आधार पर होता है। तो तैतीस हमारे उच्चारण के आधार पर वो तो डन हो चुके हैं। अब ये जो चार आते हैं हमारे संयुक्त व्यंजन, ये लिखित आधार पर होते हैं, ठीक है। अब इनको समझते हैं, ये चार होते हैं, क्या क्या होते हैं ये? एक होता है ये अक्षा बोलते हैं जिसको, एक ही होता है त्रा, एक होता है ज्ञा, और आपको ये एक होता है स्रा। चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? आपका आंसर होना चाहिए चार। कौन कौन से हैं? अक्षा, त्रा, ज्ञा और स्रा, ये चार होते हैं। डन है। अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि सर कैसे ही हम इनको संयुक्त व्यंजन कह रहे हैं, क्या इसमें कोई दो व्यंजन है क्या? तो देख लेते हैं, इसको समझ लेते हैं। ये जो आप देख रहे हैं अक्षा बना कैसा है, ये ये जो है अक्षा बोलते हैं ना इसको, जैसे कक्षा, तो अक्षा आता है ना, ये कैसे बना देखो आप यहाँ पे देख रहे होंगे अक्षा, ये बनता है क स अ, इन तीनों के साउंड से ये मिलकर बना है, देख रहे हैं। तो पहला वाला का क्या है, का क्या है, एक व्यंजन है, और ये सा भी एक क्या है, पा वाला सा, ये भी एक व्यंजन है। और ये दूसरा वाला जो व्यंजन है इसके साथ क्या आ स्वर मिला हुआ है। तो आपको यहाँ पे क्लियर हो गया, दो व्यंजन है तो कहानी खत्म, ये क्या हो गया, संयुक्त व्यंजन हो गया। तरा कैसे बनता है, तरा जो बनता है आप देखें आधा ता आ गया और रा आ गया और आ, इन तीनों से मिलकर बनता है तरा, ठीक है। तो ता क्या एक व्यंजन है और रा क्या एक व्यंजन है, तो हो गया संयुक्त व्यंजन। ज्ञा की बात करते हैं, ज्ञा कैसे बनता है, आधा जा और या और आ के साथ मिलकर, तो ये बन गया आपका ज्ञा, ठीक है। तो ये हो गया संयुक्त व्यंजन, दो व्यंजन। अब ये सरा कैसे बनता है, एक ये वाला सा और एक रा से मिलकर और आ इसके साथ आ जाता है स्वर एक, तो ये हमारा क्या बन गया, एक संयुक्त व्यंजन बन गया। तो अब आपको ये भी डन हो गया होगा। संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं, चार होते हैं, अक्षा, तरा, ज्ञा और स्रा, ये चार डन हो गए संयुक्त व्यंजन। अगर हम टोटल वर्णों की बात करें, अभी टोटल वर्ण कितने हो गए, तो वो अभी तैतीस, अगर हम व्यंजन की बात करें तैतीस व्यंजन तो वो हो गए थे और चार व्यंजन ये हो गए, तो कितने हो गए, तैतीस चार सैंतीस व्यंजन हो गए अभी तक, ठीक है, सैंतीस व्यंजन हो गए। वर्णमाला में ऐसे पूछा जाएगा ना टोटल व्यंजनों की संख्या, तो तब भी हमें आंसर रखना अपने पास, तो सैंतीस अभी तक हो गए, तैतीस क्या थे उच्चारण के आधार पर, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं, अभी तो सैंतीस हुए, अभी और भी बढ़ेंगे आगे देखिए। इसके बाद आता है एक उत्क्षिप्त व्यंजन, क्या आता है, उत्क्षिप्त व्यंजन आता है, इसको समझते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन क्या होते हैं, ऐसा व्यंजन होता है जिसे अचानक मुंह से या जीभ से अन्य किसी भाग को सिकोड़ कर किसी अन्य भाग की ओर जोर से फेंका जाए जैसे, ऐसा आपको फील होगा। डा बोलो, डा बोलो। जब आप डा बोलेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपकी जीभ जो है ऊपर से नीचे टकरा रही होगी, कभी ऊपर टकरा रही कभी नीचे टकरा रही, ऐसे फेंक रही होगी जैसे जीभ। बोलो डा, ऊपर से नीचे टकरा रही, ढा। तो ये जो दो है डा और ढा, इनको बोला जाता है क्या, उत्क्षिप्त व्यंजन। क्लियर हो गया। अब मुझे जैसे आप बोलते हैं ना सड़क, तो आपकी जीभ ऊपर टकरा रही फिर नीचे टकरा रही है ना। तो अब आपके कितने हो गए भाई, देखो आपने तैंतीस पढ़े, ठीक है, फिर चार आपने क्या पढ़े, अभी पीछे पढ़ा था आपने चार संयुक्त व्यंजन, और अभी आपने दो और पढ़ लिए उत्क्षिप्त व्यंजन। तो अब मुझे बताओ कितने हो गए, तैंतीस और चार कितने होते हैं, सैंतीस और दो कितने होते हैं, उनचालीस। तो व्यंजनों की पूरी मतलब टोटल संख्या से बोला जाए वर्णमाला में व्यंजन कितने होते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, थर्टी नाइन। उच्चारण के आधार पर तो आपका आंसर क्या होगा, थर्टी थ्री। ये चार क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए, संयुक्त व्यंजन सहित अगर पूछा जाए तो आपका आंसर होगा सैंतीस, ठीक है, सैंतीस। और अगर आपको ये पूछा जाए कि वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या, तो आपका आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन। यहाँ तक डन हो गया। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। थर्टी नाइन यह क्या हो गया हमारी व्यंजनों की संख्या। अब मुझे एक चीज़ बताओ, स्वरों के बारे में देखो ध्यान से, स्वर कितने होते हैं? स्वरों की संख्या उच्चारण के आधार पर दस हमने डिस्कस करा था, लिखित आधार पर री से ऋषि भी जुड़ जाता था तो कितना हो गया था, प्लस वन करके ग्यारह हो गए थे। और दो अगर हम वर्णमाला के आधार पर अंग और आ, अयोग जो थे दो, इनको भी जोड़ देते थे तो हमारे जो वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी थी, तेरह थी। ये आप अच्छे से समझ चुके हैं इनको, ठीक है, पिछले लेक्चर में। तो तेरह हमारे हो गए स्वरों की संख्या। और अभी हमने क्या डिस्कस करा, उच्चारण के आधार पर, देखो क्या है, उच्चारण के आधार पर व्यंजनों की संख्या कितनी बोली, तैंतीस बोली। और चार हमने इसके साथ क्या संयुक्त व्यंजन जोड़े, वो आपको पता है संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं अच्छे से। और दो हमने अभी क्या जोड़े इसके साथ, उत्क्षिप्त व्यंजन। तो ये कितने हो गए, तैंतीस और चार कितने हो गए, सैंतीस और दो उनचालीस, उनचालीस हो गए। अब अगर ये पूछा जाए वर्णमाला में, वर्णमाला में टोटल वर्णों की संख्या, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्टी टू, बावन हो जाएंगे। आपको पता है ना बावन होते टोटल वर्णमाला में वर्णों की संख्या। तो कैसे हुई है, थर्टी नाइन और तेरह को जोड़ दो भाई, नौ और तीन कितने होते, बारह, बारह का दो एक कैरी आएगी, तीन और एक चार और एक पाँच, बावन। तो अब यहाँ से आपको कहानी समझ आ गई होगी कि स्वरों की संख्या और व्यंजनों की संख्या कितनी है, कौन कौन सी क्या है और टोटल कितनी होती है वर्णमाला में टोटल वर्णों की संख्या होगी। तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए क्या फिफ्टी टू आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ तक डन हो गया। दोस्तों आपको कोई और बुक देखने की ज़रूरत नहीं है, कोई और जगह वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है हिंदी के लिए स्पेशली, क्योंकि अगर आप कहीं और देखेंगे आपको स्वरों के बारे में पता नहीं क्या क्या मिलने वाला है। कोई दस बोलेगा तो कोई ग्यारह बोलेगा, कोई तेरह बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा, व्यंजनों में कोई जा फा को ला देगा। पूरी रिसर्च के बाद ये आपको बताया जा रहा है। कामता प्रसाद गुरु जी की जिन्होंने व्याकरण लिखा उसको फॉलो करके आपको अच्छे से डिटेल से समझाया जा रहा है, तो आप इसको पूरा ट्रस्ट कर सक-, कर सकते हैं। हर एक चीज़ को बताया गया, आपको जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाएगा उस हिसाब से आप आंसर देंगे। उच्चारण के आधार पर पूछा जाएगा दीजिएगा, सिर्फ स्वर पूछा जाएगा तो ग्यारह, ठीक है, और टोटल वर्णमाला में स्वरों की संख्या तो आपका तेरह हो जाएगा। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे समझते हैं कि जो ये जितने भी व्यंजन हैं इनके अगर उच्चारण स्थानों से पूछा जाती है, पहले के पच्चीस को अभी हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ये जो सिर्फ पहले के स्पर्श व्यंजन की अब हम बात कर रहे हैं, क्या है हमारा हेडिंग, क्या है? स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है? पच्चीस, आप सभी को पता है। इन पच्चीसों के बारे में आपको पता होना चाहिए एक चीज़, क्या पता होना चाहिए? अब यहाँ से ये बनता है कि इनके उच्चारण स्थान क्या है। ये पूछ लेता कि का ख ग का उच्चारण स्थान क्या है। हमारे जो मुंह में ये स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, तो ये कौन से भाग को स्पर्श कर रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। अब ये कौन कौन से होते हैं? एक होता है कंठ, तालु, मूर्धन्य, दंत और ओष्ठ, ठीक है। ये पांच आपको अच्छे से रट जाने चाहिए। कंठ, कंठ मतलब गले से आवाज़ हो जाती है। तालु, तालु मतलब समझ रहे, जो हमारे ऊपर जो हिस्सा होता है मुंह का, ऊपर और नीचे, इनको तालु बोलते हैं। मूर्धन्य क्या होता है? मूड़ के ऊपर हमारा टच होता है तो, और दंत जो है दांत को टच करती है जब जीभ, और ओंठ को जब टच करती है, तो इन सबको जो हम अच्छे से समझ लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे बात करते हैं स्पर्श व्यंजन में। तो सबसे पहले आपने देखना है ये जो का वर्ग वाला है, ये का वर्ग वाला, का फर्स्ट वाला आप देख रहे हैं का वर्ग, इसको हम बोलते हैं कंठ। इसका जो उच्चारण स्थान है वो क्या है? कंठ है, ठीक है। तो आपको बोल सकते हैं कंठ वाले व्यंजन कौन कौन से हैं, कंठ जिनका उच्चारण कंठ से होता है वो कौन कौन से हैं। तो आपका आंसर होना चाहिए क ख ग घ। आप इसको बोल के देखो, कंठ से आपके गले से आवाज़ आ रही होगी, ठीक है, क ख ग घ ञ बोलो, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया? कंठ वाला हो गया, ठीक है। दूसरा जो है चा वाला, आपको ट्रिक बताने वाला आपको याद हो जाएंगे। ये चा वर्ग जो है इसको बोलते हैं तालु, क्या बोलते हैं? तालु, ठीक है। इसका उच्चारण स्थान क्या है? तालु है। अब तालु को देखें कैसे, आप देखेंगे चा, जो आपके ऊपर का हिस्सा है ना, मुंह के ऊपर का हिस्सा, दांत से थोड़ा पीछे का ऊपर का हिस्सा, वहां हमारी जीभ टच कर रही है। देखो चा छा बोल के देखो, जा झा, तो ये जो है तालु को टच कर रही है हमारी जीभ, तो इसका नाम क्या हो गया? तालु।
ठीक है, तालु याद कर दिया, चा छा जा वाले क्या है, तालु है, और का खा गा वाले कंठ हो गए। अब टा ठा डा वाला को जानो, देखो अब आप एक चीज़ बताओ, टा को बोल के आप देखो आपके जो जीभ है ना थोड़ा मुड़ के ऊपर टकरा रही, मुड़ रही है फिर टकरा रही है, देखो टा ठा मुड़ के डा ढा अणा, मुड़ रही है ना, मुड़ रही है तो आप इसको बोलो ना मूर्धन्य, ठीक है, मुड़ रही है जीभ तो मूर्धन्य बोलो। इसका उच्चारण स्थान क्या है, मूर्धन्य। आपको डायरेक्ट ऐसे बीच से उठा के देंगे, ठा का जो उच्चारण स्थान वो कहाँ है, वो चार ऑप्शन दे देंगे, कंठ, तालु, मूर्धन्य, मूर्धन्य या दांत या ओष्ठ, ऐसे आपको ऑप्शन दे देंगे, ठीक है। तो आपको इसको ना प्रैक्टिस करके समझना है, ठीक है, रट्टा नहीं, प्रैक्टिस करके। क्या देखो टा, टा बोलो, कहाँ जा रही है आपकी जीभ, मुड़ के ऊपर टकरा रही नहीं टकरा रही, तो टा ठा ये हो गया हमारे मूर्धन्य, डन हो गया। इसके बाद जो ये है ता वाला, तो इसको जो बोला जाता है वो बोलते हैं दांत। क्या बोलते हैं, दंत्य बोलो या दांत बोलो आप, ये वाले को क्या बोलेंगे, दंत या दांत। क्यों बोलेंगे, देखो ता, जब आप इनको बोलेंगे ता वर्ग को तो आपकी जीभ जो है आपके दांतों को टच करेगी। देखो बोलो ता, कर दिया दांतों को टच की नहीं, देखो था, दा, धा, ना, तो इसलिए इनको क्या बोला जाता है, दंत्य बोला जाता है। कुछ भी चीज़ रटने की जरूरत नहीं है, आप देखो सारा प्रैक्टिकल है, ठीक है। इसमें हमारी जीभ क्या है, दांतों को टच कर, इसलिए हमने इसको दांत बोल दिया भाई। अब ये वाला जो देखो ये पा फा वाला है, इसमें हमारे जो है ऊँटों से आवाज आपको ऐसे ऊँटों से बन रहा है, हमारी जीभ जो ऊँटों पे जा रही है, देखो ओ ओ ऐसे करके ओ ऊँट वाला, तो क्या देखें अब आप इसको बोलो पा, आपकी जीभ देखो ऊँटों पे जा रहे हैं और ऊँट सारे काम कर रहे हैं, इसलिए आप इसको सीधे क्या बोलेंगे, ऊँट वाला बोलेंगे, ठीक है। देखो पा फा बा, ऊँटों के द्वारा काम हो रहा है नहीं हो रहा, बा मा, तो इसलिए इनको क्या बोलेंगे, ओष्ठ। इनको क्या बोलेंगे, ओष्ठ बोलेंगे। ओष्ठ का मतलब होता है ऊँट होता है ना, ओष्ठ बोलो या ऊँट बोलो। तो ये पांच आपके डन हुए नहीं हुए बताओ, पच्चीस हो गए टोटल, पाँच इंटू पाँच हो गए ना, क्योंकि पाँच है ये, एक वर्ग में पाँच आते हैं, तो पाँच ये हो गए और पाँच ये नाम हो गए, तो पच्चीस आपके टोटल हो गए। ये सारे स्पर्श व्यंजन की बात हो रही है ना, स्पर्श व्यंजन पच्चीस होते थे, पता है, अभी बता बात करी पीछे। तो ये पांच कौन कौन से हो गए, एक होता है का वर्ग जिसको हम कंठ बोलते हैं, दूसरा होता है चा वर्ग इसको हम तालु बोलते हैं, तीसरा होता है टा वर्ग जिसको हम मूर्धन्य बोलते हैं, उसके बाद ता वर्ग होता है जिसको हम दंत्य बोलते हैं, और लास्ट में आता है पा वर्ग जिसको हम बोलते हैं क्या, ओष्ठ या ऊँट। अब आपको इसको याद करवाता हूँ, कैसे याद रखना है। देखो आपको देखो भाई यंग हो गए, आपको केटीएम पसंद है, ठीक है, केटीएम तो सभी जितने भी लड़के देख रहे होंगे सबको, सभी चाहते हैं कि भाई मेरे पास केटीएम हो, है ना। तो देखिए केटीएम को आपको याद रखना है के टी एम, और घर वालों से आप परेशान कर देंगे हमें केटीएम ला कर दो भाई। तो आपको क्या याद रखना है, के टी एम दो, के टी एम दो याद रखना है, ठीक है, डी ओ। तब के से हो गया भाई क्या, कंठ, और टी से क्या हो गया, तालु, मा से मूर्धन्य, टी से क्या हो गया दंत्या और ओ से हो गया ओष्ठ। तो इस तरीके से आपको याद रखना है के टी एम दो, ठीक है, सीक्वेंस में है और आपका यहाँ से के टी एम आ जाएगी। चलिए अब हम थोड़ा क्वेश्चन लगा देते हैं, आज के कुछ दो चार क्वेश्चन आपके सामने हैं वो हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, आंसर आ रहे हैं आपको। देखिए व्यंजन क्या होते हैं, तो सिंपल सी बात है, स्वरों की सहायता से जो बोले जाते हैं, जो स्वरों से बोले जाने वाले वर्णों को, ठीक है, स्वरों की सहायता से जो वर्ण बोले जाए उनको हम व्यंजन कहते हैं, सबको डन है। संयुक्त व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, तो अभी हमने बात करे थे संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं, चार होते हैं, ठीक है। आपको कौन कौन से थे, ये जो है अक्षर, त्र, ज्ञा और स्रा, डन है, स्रा, ये चार होते हैं संयुक्त व्यंजन, डन है। चलिए इसके आगे बात करते हैं नेक्स्ट, निम्न इनमें से ऊष्म व्यंजन कौन सा है। ऊष्म क्या होता था याद करो, जिसमें मुंह से क्या घर्षण होकर जो है गर्म हवा निकलती है, तो या नहीं, बिल्कुल भी नहीं, माँ नहीं, धा नहीं, सा, देखो बोल के देखो, सा हो रहा घर्षण, सा आपका करेक्ट आंसर ऊष्म व्यंजन, ठीक है। सा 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 और हा होते थे, ये ऊष्म व्यंजन चार होते थे, ये भी याद रखो। अब ये यहाँ पे देखो या र ल व व्यंजन कहलाते हैं, क्या व्यंजन कहलाते हैं, अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं ये चार, ये भी हमने डिस्कस करे हैं ना। तो ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं डायरेक्टली, ठीक है दोस्तों। तो ये चार क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा आपको रिवाइज करने के लिए लाए हैं। अब मुझे बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, कहीं पे कोई डाउट है, कोई भी डाउट है किसी चीज़ में तो मुझे कमेंट करके बताइए। हमारा टारगेट है बीस में से बीस लाना है, अब चाहे कुछ, हमें सत्रह नहीं लाने, हमें अट्ठारह भी नहीं लाने, हमें उन्नीस भी नहीं लाने, हमें बीस में से बीस चाहिए अगर Uksssc में सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो इसी जिद के साथ हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं और ये हमारा आज लेक्चर थर्ड था। आशा करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। और कुछ भी डाउट है, एक zero point zero one percent का भी डाउट है, आप मुझे कमेंट करके बताइए, आपका वो डाउट अच्छे से क्लियर होगा। दोस्तों डीप हम पढ़ रहे हैं, चाहे उत्तराखंड एसआई के लिए आप हिंदी पढ़ रहे, पढ़, ये आपकी हेल्प करेगा, U T eight, C T eight, Uttarakhand police, किसी भी एग्ज़ाम में हिंदी पूछी जाती है, सभी एग्ज़ाम में आपका ये हिंदी कवर होगा। इतनी डिटेल से हम इसको कर रहे हैं दोस्तों। बीस में से बीस लाना है तो इतने डिटेल से ही हमें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और आप लोग कंटिन्यू रहिएगा, बीस से पच्चीस मिनट देने से आपका कोई लॉस नहीं होगा। वीडियो को एंड तक देखा करो हर बार, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही है, ये सारे टॉपिक आपके क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। और ये आपको जो है रिवाइज करते रहना, ये पहले के जो, ठीक है, इनको भूल जाओगे तो साथ साथ में इनको भी रिवाइज करते रहो। और जो आज हमने पढ़ा है उसको भी आप रिवाइज करके अपने खुद के नोट्स बना रहे हैं। आप लोग बहुत सारे आप कमेंट्स कर रहे थे तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगर आप खुद के नोट्स बनाएंगे तो ज़्यादा, मैं आपको पीडीएफ भी दे सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ग्रुप में जो है व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़िएगा, जो नहीं जुड़े हैं वहाँ पे मैं पीडीएफ इसकी दे दूँगा, कोई दिक्कत नहीं। पर मैं आपको बोलूँगा पीडीएफ रखिएगा अपने पास, पर खुद के नोट्स बनाएंगे, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपके रहेंगे और आपको ज़्यादा अच्छे से याद भी रहेगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. और आपको एक और चीज़ कि वीडियो आने में थोड़ा दिक्कत हो रही है क्योंकि मैं दूसरी जगह कहीं आया हूँ, तो मुझे जो है वीडियो अपलोड करने में बहुत नेटवर्क प्रॉब्लम इशू है, बहुत सारे इशूज़ हो रहे हैं। तो दोस्तों प्लीज़ कोऑपरेट करिएगा कुछ दिन के लिए, आपको वीडियो में देने की पूरी कोशिश करूँगा। हिंदी में कोई दिक्कत नहीं होगी, हिंदी के आपको मॉर्निंग आठ बजे डेली मिलेगा। बट उत्तराखंड जीके का कुछ दिन बाद हम शुरू कर पाएंगे, क्योंकि मैं कहीं दूसरी जगह आया हूँ और मेरा लैपटॉप जो है मेरे पास नहीं है, तो जिस वजह से मैं उत्तराखंड जीके नहीं करवा पा रहा हूँ। पर हिंदी की क्लासेज आपको रेगुलर मिलेगी, डेली मिलेगी। और इसके अलावा जो है जनरल नॉलेज जीएस वाला पार्ट भी मैं आपको डेली देने की कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं दोस्तों, और जिसको भी इस फ्री कोर्स की ज़रूरत है वहाँ उस तक ये ज़रूर पहुँचे। Thanks for watching and thank you.